नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम राजेंद्र है और आज का जो ये वीडियो है वो डॉक्टर अंबेडकर आवास नवीनीकरण योजना का फॉर्म कैसे अप्लाई करें, इसमें कौन कौन से डॉक्यूमेंट लगते हैं, आप इसको ऑनलाइन कैसे कर सकते हो, इस बारे में ये वीडियो है। सबसे पहले हम बात करते हैं योजना के बारे में। ये जो स्कीम है ये उन परिवार के लिए है जो बी पी एल कैटेगरी में है, यानी कि जो गरीब फैमिली है जिनके पास बी पी एल राशन कार्ड बना हुआ है, वे सभी इस स्कीम के लिए आवेदन कर सकते हैं। और इस स्कीम के अंतर्गत उन परिवारों को अस्सी हजार रुपये की सहायता मिलती है हरियाणा सरकार की तरफ से मकान की मरम्मत करवाने के लिए। यानी कि जो उनके पास मकान बना हुआ है और वो अगर मरम्मत के लिए लायक है, टूट फूट वाला मकान है या कुछ मरम्मत करवाने योग्य है, तो उसकी मरम्मत के लिए बी पी एल फैमिली को अस्सी हजार रुपये मिलेगा इस स्कीम में आवेदन करने पर। और ये स्कीम है, इसमें आप कैसे आवेदन कर सकते हो, आपको कौन कौन से दस्तावेज लगते हैं, इसके बारे में मैं आपको वीडियो में बताऊंगा। आपको मैं ऑनलाइन करके बताऊंगा इस वीडियो में। आप ये वीडियो वॉच करके घर पे ही अपने लैपटॉप से या कंप्यूटर से या एंड्रॉयड फ़ोन से आप घर बैठ के आराम से फॉर्म अप्लाई कर सकते हो। मेरे को उम्मीद है और पक्का यकीन है इस बारे में कि ये वीडियो वॉच करने के बाद इस स्कीम के लिए आपको कोई भी और वीडियो देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। मैंने पूरी डिटेलिंग से ये वीडियो बनाया हुआ है, डिटेल में आपको ऑनलाइन करके दिखाया हुआ है। आप वो वीडियो वॉच करके आप घर से आवेदन कर सकते हो। तो सबसे पहले हम बात करते हैं डॉक्यूमेंट के बारे में कि क्या क्या दस्तावेज लगते हैं स्कीम के लिए, स्कीम का आवेदन करने के लिए। तो जो जरूरी दस्तावेज है वो सबसे इंपॉर्टेंट है, आपके पास B P L ration card होना चाहिए। अगर आपके पास बी पी एल राशन कार्ड है तभी आप इस स्कीम के लिए आवेदन कर सकते हो। तो B P L ration card अगर आपके पास है तो बी पी एल सूची ले लीजिए। बी पी एल राशन कार्ड और बी पी एल सूची आपके पास होनी चाहिए। इसके अलावा जो दूसरा डॉक्यूमेंट है वो है रजिस्ट्री, यानी कि जो प्लाट है आपके पास जहां पे आपका मकान बना हुआ है और जिसकी आप मरम्मत करवाना चाहते हो, उस प्लॉट की रजिस्ट्री आपके पास होनी चाहिए। वो रजिस्ट्री आपको साथ में संलग्न करनी होती है, आपको पी डी एफ फाइल बना के ऑनलाइन में अटैच करनी होती है रजिस्ट्री, प्लाट की रजिस्ट्री। अगर आपके पास रजिस्ट्री नहीं है तो आपका अगर प्लाट लाल डोरे में है तो लाल डोरे की आपके पास रिपोर्ट होनी चाहिए। बी डी पी ओ साहब से रिपोर्ट करवानी है आपको, सरपंच और बी डी पी ओ से, वो आपको साथ में लगानी है रजिस्ट्री की जगह। अगर आपके पास रजिस्ट्री है तो सबसे बेटर है। इसके अलावा आपको जो मकान बनाने के लिए यानी कि उसकी मरम्मत करवा रहे हो तो उसमें कितनी अनुमानित खर्चा कितना आता है, मकान की मरम्मत के लिए कितना खर्चा आता है, उसकी एक अनुमानित जो लागत है उसका ब्यौरा मिस्त्री से तैयार करवाना है, जिसमें पूरी डिटेल होती है कि कितने सीमेंट है, बजरी, क्रेशर, सरिया, लेबर वगैरह कितनी जो खर्चा है वो कितना लगा है, वो पूरी डिटेल आपको अनुमानित जो लागत है वो आपको साथ में लगानी होती है। इसके अलावा आपको बैंक अकाउंट आपको साथ में अटैच करना होता है। बैंक अकाउंट जो आपका है वो आधार कार्ड के साथ लिंक होना चाहिए बैंक अकाउंट। अगर आपका बैंक अकाउंट आधार कार्ड के साथ लिंक नहीं है तो जो अमाउंट है वो आपके खाते में क्रेडिट होने में प्रॉब्लम आ सकती है। तो सबसे पहले आप अपने बैंक अकाउंट को चेक करवा लीजिए कि आधार कार्ड के साथ लिंक है या नहीं है। आप इसको कैसे चेक कर सकते हो, इसके लिए मैंने एक वीडियो बना रखा है, पर इसी चैनल पे आपको वीडियो मिल जाएगा, वो वीडियो वॉच कर लीजिए। वो देख के आप चेक कर लीजिए कि आपका आधार कार्ड आपके बैंक खाते के साथ लिंक है या नहीं है। अगर आपका आधार कार्ड बैंक खाते के साथ लिंक नहीं है तो सबसे पहले आप बैंक खाते को आधार के साथ लिंक करवा लीजिए और वो खाता आप साथ में अटैच कर दीजिए। इसके अलावा जाति प्रमाण पत्र की जरूरत होती है। अगर आप एस सी कैटेगरी से या बी सी कैटेगरी से बिलोंग कर रहे हो तो आपके पास जाति प्रमाण पत्र होना चाहिए, आप आपकी जाति से संबंधित वो प्रमाण पत्र आपको साथ में लगाना होता है। इसके अलावा जो डॉक्यूमेंट है वो एक फ़ोटो की रिक्वायरमेंट होती है, जो आवेदक है उसकी एक फ़ोटो चाहिए। आपकी जो फ़ोटो है वो जो आपका प्लॉट, जो मकान है मरम्मत करवाने लायक, उसके सामने खड़े होके एक फ़ोटो बनवानी है और वो फ़ोटो आपको साथ में लगानी है। इसके अलावा हरियाणा डोमिसाइल चाहिए, यानी कि हरियाणा निवास प्रमाण पत्र आपके पास अगर है तो वो आप लगा दीजिए, या इसकी जगह आप राशन कार्ड लगा सकते हो। आप हरियाणा के निवासी हो, इसको इसका स्पष्टीकरण देने के लिए आपको हरियाणा निवास प्रमाण पत्र या राशन कार्ड आप लगा सकते हो इसमें। इसके अलावा इनकम सर्टिफिकेट भी साथ में अटैच कर दीजिए, आपका करंट ईयर का इनकम सर्टिफिकेट, और फैमिली I D भी लगानी है साथ में, और आ, जो आवेदक है, एप्लीकेंट है, उसका आधार कार्ड साथ में संलग्न कर दीजिए। तो ये डॉक्यूमेंट है, मैं एक बार रिवाइज कर देता हूँ। बी पी एल राशन कार्ड चाहिए, प्लॉट की रजिस्ट्री चाहिए, बैंक अकाउंट चाहिए आपका, आपका जाति प्रमाण पत्र चाहिए, और मिस्त्री की जो अनुमानित लागत है उसकी डिटेल आपको साथ में लगानी है, और जो मकान है उसके सामने एक फोटो बनानी है एप्लीकेंट की, वो फोटो लगानी है, हरियाणा डोमिसाइल लगाना है, इनकम सर्टिफिकेट लगाना है, फैमिली I D लगानी है, और आवेदक का आधार कार्ड है वो साथ में संलग्न करना है। ये सारे डॉक्यूमेंट हैं, ये सारे डॉक्यूमेंट आपको लगाने हैं। आपको फार्म कैसे ऑनलाइन करना है वो मैं आपको बताता हूँ, स्टेप बाय स्टेप आपको पूरी जानकारी बताऊंगा। इससे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि जब भी आप फार्म अप्लाई करो तो आप अपने डी डब्ल्यू ओ कार्यालय, जो डिस्ट्रिक्ट वेलफेयर ऑफिस है, वहाँ पे जाके एक बार स्कीम के बारे में आपको कंफर्म कर लेना चाहिए, और कोई डॉक्यूमेंट और नहीं लगेंगे या कौन कौन से डॉक्यूमेंट नए लगा लगाने हैं तो वो उसके बारे में भी आपको कंफर्म कर लेना चाहिए। तो ये जानकारी थी दस्तावेज के बारे में और स्कीम के बारे में। अब मैं आपको बताऊंगा कि आप इसको ऑनलाइन कैसे कर सकते हो। तो इसकी जानकारी के लिए चलते हैं लैपटॉप स्क्रीन पे, वहां पे मैं आपको स्टेप बाय स्टेप पूरी जानकारी बताऊंगा। तो चलते हैं लैपटॉप स्क्रीन पे।
तो सबसे पहले आपको ब्राउज़र ओपन करना है। आप कोई भी ब्राउज़र ओपन कर लीजिए। मैंने यहाँ पे क्रोम ब्राउज़र खोल लिया और आपको साइट विजिट करनी है saral haryana dot G O V dot in. ये साइट है saral haryana dot G O V dot in. इस साइट को विजिट करिए।
और उसके बाद आपके सामने इस तरह का पेज खुलेगा। इसमें आपको लॉगिन करना होता है, यूज़र आईडी पासवर्ड आप डाल के और यहाँ पे कैप्चा डालिए और लॉगिन कर लीजिए। लॉगिन होने के बाद ये पेज खुलेगा इस तरह का। आपको यहाँ पे अप्लाई फॉर स्कीम है, यहाँ पे क्लिक कर देना है और यहाँ पे व्यू ऑल अवेलेबल सर्विस, इस पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपके सामने जो नेक्स्ट पेज खुलेगा उसमें आपको स्कीम्स दिखेगी, काफ़ी सारी स्कीम्स है सरल पोर्टल पे। तो यहाँ पे आपको स्कीम सर्च करनी है हाउसिंग, यहाँ पे आपको स्कीम सर्च करनी है housing scheme for S C and denotified tribes doctor B R Ambedkar, ये आपको मिलेगा। यहाँ पे आप हाउसिंग सर्च करो लिखोगे तो आपको ये मिल जाएगा। यहाँ पे आप क्लिक कर दीजिए। इसके बाद आपके सामने इस तरह का पेज खुलेगा। आपको यहाँ पे ऊपर दिखेगा फैमिली आईडी की, आपके पास अगर फैमिली आईडी है तो यहाँ पे क्लिक कर दीजिए और आपको फैमिली आईडी का डाटा डालना है। अगर नहीं है तो I forgot my family I D, यहाँ पे क्लिक करके आप फैमिली आईडी, पहले आपको फैमिली आईडी बनानी है, उसके बाद आप इस पर आगे जो फॉर्म है वो अप्लाई कर सकते हो। तो इसके लिए फैमिली आईडी का होना ज़रूरी है। मैं यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ I have family I D पे और यहाँ पे आपको फैमिली आईडी अपनी डालनी है। मैं मेरी फैमिली आईडी यहाँ पे डाल देता हूँ और उसके बाद यहाँ पे check here to fetch family data, इस पे आप क्लिक कर दीजिए। फैमिली आईडी डालने के बाद यहाँ पे क्लिक करोगे तो आपके सामने मेंबर डिटेल आएगी। मेंबर डिटेल पे यहाँ पे आप ड्रॉप डाउन में देखोगे तो यहाँ पे जो फैमिली मेंबर है उनकी डिटेल आपको दिखेगी। यहाँ पे जो फैमिली का हेड है उसके नाम से आपको फॉर्म फिल करना है, जिसके नाम से रजिस्ट्री है, बी पी एल कार्ड है, उसी के नाम से फॉर्म फिल करना है आपको। तो आप यहाँ पे उसको सेलेक्ट कर लीजिए और उसके बाद सेंड ओ टी पी पे क्लिक कर दीजिए। ओ टी पी सेंड करने के बाद आपका जो फैमिली आईडी में रजिस्टर्ड नंबर है, मोबाइल नंबर जो रजिस्टर्ड है, उस नंबर पे आपको एक ओ टी पी आएगा। वो ओ टी पी आपको यहाँ पे फिल करना है। मैं देख लेता हूँ मेरे रजिस्टर्ड नंबर पे अगर ओ टी पी आ गया, मैं चेक कर लेता हूँ एक बार। तो मेरे नंबर पे एक ओ टी पी मैसेज आ गया है, मैं ओ टी पी यहाँ पे डाल देता हूँ और वेरीफाई ओ टी पी पे क्लिक कर दीजिए। उसके बाद आपके सामने डिटेल है वो खुल जाएगी सारी। इसके बाद काफ़ी सारी जो डिटेल होती है वो फैमिली आईडी से उठा ली जाती है और कुछ कॉलम खाली होते हैं जो कि आपको फिल करने हैं। जैसे कि यहाँ पे कैटेगरी है, कैटेगरी में आपको बी पी एल फैमिलीज ये सेलेक्ट करना होता है यहाँ पे। और उसके बाद सब कैटेगरीज है, यहाँ पे आपको जाति सेलेक्ट करनी होती है कि आप S C, B C, general या नो, आप नॉन एस सी या बैकवर्ड क्लास से, कौन सी आपकी कैटेगरी है वो आपको सेलेक्ट करना है। तो मैं यहाँ पे सेलेक्ट कर लेता हूँ। और ये जो फार्म है वो एस सी, बी सी, जनरल कोई भी कैटेगरी का कोई भी कैंडिडेट है वो अप्लाई कर सकता है। इसके लिए जो ज़रूरी है वो आपका बी पी एल कार्ड होता है, आपके पास बी पी एल कार्ड होना चाहिए, आप इस फार्म के लिए आप अप्लाई कर सकते हो। इसके बाद कैटेगरी सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे B P L I D number डालना होता है, यानी कि बी पी एल सूची का जो नंबर है वो आपको यहाँ पे डालना है और वार्ड नंबर आपको यहाँ पे मेंशन करना है। तो मैं यहाँ पे बी पी एल सूची नंबर डाल देता हूँ और स्पेस डाल के आप यहाँ पे वार्ड नंबर भी डाल दीजिए साथ में। इसके बाद आप एडिशनल डिटेल पे आ जाइए। यहाँ पे आपको सबसे ऊपर है, यहाँ पे ये पूछा है कि इस योजना के लिए पहले आवेदन किया है। अगर आपने पहले आवेदन कर रखा है और उस आवेदन को दस साल हो गए हैं, यानी कि पहले आपको लाभ मिला और दस साल हो गए हैं लाभ को मिले हुए, तो आप दोबारा से इस स्कीम के लिए आवेदन कर सकते हो। अगर नहीं आवेदन किया तो आप नो सेलेक्ट कर लीजिए। और इसके बाद आपको जो है यहाँ पे दूसरे कॉलम में डालना होता है कि आपने जो मकान बनाया है, घर का निर्माण कर रखा है, वो किस साल में करा हुआ है, वो डिटेल आपको यहाँ पे डालनी होती है। सन, आप कौन से सन में जो घर बनाया है जिसके लिए आप आवेदन कर रहे हो नवनिर्माण के लिए, वो कब बनाया था, उसकी डिटेल आपको यहाँ पे डालनी होती है। तो मैंने यहाँ पे वर्ष दो हज़ार दो हज़ार एक डाल दिया है। और उसके बाद आवेदक का व्यवसाय आपको यहाँ पे डालना होता है, तो मैंने यहाँ पे व्यवसाय डाल दिया है। परिवार की वार्षिक आय कितनी है वो आपको यहाँ पे शो करनी है, तो मैं यहाँ पे आय डाल देता हूँ। तो मैं यहाँ पे अपनी वार्षिक जो आय है वो मैं मेंशन कर देता हूँ। इसके बाद आपको यहाँ पे नीचे आ जाना है, यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट आपको डालना है, आपका जो ज़िला है वो। उसके बाद में एरिया, आप रूरल से हो या अर्बन से हो, शहर या गांव से। अगर आप गांव से हो तो रूरल डाल दीजिए, और अगर शहर के रहने वाले हो तो अर्बन डाल दीजिए। उसके बाद आपको तहसील डालनी है, आपकी तहसील कौन सी है, तो मैं यहाँ पे तहसील सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद आपको अपना गांव यहाँ पे मेंशन करना है, मैं गांव वगैरह यहाँ पे डाल देता हूँ। और फिर इसके बाद आपका पोस्ट ऑफिस कहाँ पे है, अगर आपके गांव में है तो आप यहाँ पे गांव का डाल दीजिए, अगर नज़दीकी गांव में है तो आप उस गांव का डाल दीजिए। आपको पोस्ट ऑफिस की डिटेल डालनी होती है। उसके बाद आपको यहाँ पे आपका पूरा एड्रेस मेंशन करना है, जैसे कि मैं एड्रेस मेंशन कर देता हूँ।
और ये पर्सनल कुछ जो बेसिक डिटेल है वो यहाँ पे मेंशन करनी होती है। तो उसके बाद पत्राचार का पता वगैरह आप यहाँ पे डाल दीजिए अपना। ध्यान से सारी डिटेल आप आराम से और ध्यान से फिल कर लीजिए। ये जो वीडियो है मैं लाइव बना रहा हूँ और इस वीडियो को आप वॉच करके आराम से फॉर्म फिल कर सकते हो। अगर फिर भी आपको कुछ समझ में नहीं आ रहा है तो आप मेरे को कमेंट कर सकते हो या फिर आपको डिस्क्रिप्शन में मेल मिलेगी, उस पर आप मेरे को आप कांटेक्ट कर सकते हो। मैं कोशिश करूँगा आपकी पूरी सहायता करने की। ये पूरी डिटेल डालने के बाद एक बार इस डिटेल को चेक कर लीजिए आराम से। अगर आपकी सारी डिटेल सही है तो आप बैंक डिटेल पे आ जाइए। यहाँ पे आपका बैंक का नाम डालना है, जो भी आपका बैंक है उसका नाम आपको यहाँ पे मेंशन करना होता है। और आप एक बात ध्यान रखिए, बैंक जो आप यहाँ पे डाल रहे हो, जिस बैंक की डिटेल, उसके साथ आपका आधार कार्ड है वो मेन लिंक होना चाहिए उस बैंक के साथ। और यहाँ पे एक बार खाता नंबर वगैरह चेक कर लीजिए। मैं अपना खाता नंबर यहाँ पे चेक कर लेता हूँ। ठीक है, मेरा खाता नंबर एकदम ठीक है। बैंक शाखा कहाँ पे है, शाखा की डिटेल यहाँ पे डालनी होती है कि कौन से गांव में या कहाँ पे है आपका बैंक, तो मैं यहाँ पे मेंशन कर देता हूँ। और खाता धारक का नाम है वो आपको यहाँ पे डालना होता है। यहाँ पे खाता धारक का नाम डाल दीजिए। और उसके बाद आपको यहाँ पे कुछ डॉक्यूमेंट अटैच करने होते हैं। तो यहाँ पे देखिए, ये बी पी एल जो बी पी एल फैमिली है उनका राशन कार्ड और बी पी एल सूची आपको यहाँ पे मेंशन करनी होती है इस कॉलम में। तो यहाँ पे आप उसको मेंशन कर दीजिए। और यहाँ पे अगर आप एस सी कैटेगरी से या बी सी कैटेगरी से बिलोंग कर रहे हो तो आपको कैटेगरी का सर्टिफिकेट है वो अपलोड करना होता है दूसरी जगह। फर्स्ट यहाँ पे आपको बी पी एल फैमिली का जो भी आपके पास बी पी एल सूची है या राशन कार्ड है उसकी पी डी एफ फाइल आपको यहाँ पे अटैच करनी होती है। पी डी एफ फाइल मैंने पहले से बना रखी है, तो आप अपनी पी डी एफ फाइल बना लीजिए और पी डी एफ फाइल ही आपको यहाँ पे अपलोड करनी होती है। तो मैंने यहाँ पे राशन कार्ड अपलोड कर दिया और इस कॉलम में मैंने यहाँ पे जाति प्रमाण पत्र है वो अपलोड कर दिया। ये अपलोड करने के बाद आपको यहाँ पे कैप्चा फिल करना होता है और उसके बाद आपको सबमिट कर देना है। सारा फॉर्म फिल करने के बाद आप एक बार फिर से देख लीजिए, मैं आपको लाइव करके दिखा रहा हूँ और फॉर्म अप्लाई कर रहा हूँ, तो मैं एक बार फॉर्म को चेक कर लेता हूँ। आप भी फॉर्म को चेक कर लीजिए और उसके बाद आप इसको सबमिट कर दीजिए।
अगर सारा फार्म आपने ठीक से फिल कर दिया तो सबमिट कर दीजिए यहाँ पर। तो इस तरह से सबमिट होने के बाद आपके सामने ये डिटेल खुलेगी, जो आपने डिटेल फिल की है वो डिटेल आप यहाँ पे देख सकते हो। आप यहाँ पे एक बार फिर से चेक कर लीजिए, नाम, एड्रेस, आपकी फैमिली आईडी, आपका मोबाइल नंबर और आपने जो बैंक अकाउंट की डिटेल डाली है वो सारी डिटेल आपको यहाँ पे देखनी है। और जो डॉक्यूमेंट आपने अपलोड करे हैं वो डॉक्यूमेंट आप यहाँ से चेक कर सकते हो। तो यहाँ पे मैं एक बार देख लेता हूँ चेक करके। जो पीडीएफ फाइल आप अपलोड करी, जो आपने अपलोड की थी राशन कार्ड के लिए, जो पीडीएफ फाइल अपलोड की थी उसको यहाँ से आप चेक कर लीजिए कि पीडीएफ फाइल जो लगी थी उसमें डॉक्यूमेंट वगैरह है वो सही है, मैंने यहाँ से देख लिया। और जाति प्रमाण पत्र के लिए यहाँ पे मैंने जो अपलोड किया था डॉक्यूमेंट, वो डॉक्यूमेंट यहाँ पे दिखाएगा। तो यहाँ पे जाति प्रमाण पत्र वगैरह यहाँ पे दिख रहा है, तो ठीक है, ये डॉक्यूमेंट जो मैंने अपलोड करे हैं और सारी जानकारी जो मैंने डाली थी वो जानकारी सही है। इसके बाद आप अगर आपका पूरा डाटा सही है तो आप अटैच एनेक्सर पे क्लिक कर दीजिए और डॉक्यूमेंट है वो अटैच कर दीजिए। तो मैंने अटैच एनेक्सर पे क्लिक कर दिया। तो अटैच एनेक्सर पे करने के बाद आपको इस तरह का पेज मिलेगा। यहाँ पे आपको डॉक्यूमेंट, आपको जो रिलेटेड डॉक्यूमेंट आप अपलोड करने होते हैं, सबसे जो पहला कॉलम है यहाँ पे आपको हरियाणा रेजिडेंस का प्रूफ डालना है। इसमें आप राशन कार्ड या हरियाणा रेजिडेंस सर्टिफिकेट वगैरह अपलोड कर सकते हो। ये जो पहला कॉलम है यहाँ पे हरियाणा रेजिडेंस आपको अपलोड करना है, यानी कि राशन कार्ड आप यहाँ पे अपलोड कर सकते हो। उसके बाद जो दूसरा कॉलम है यहाँ पे आपको आधार लिंक बैंक अकाउंट यहाँ पे डालना है। जो आपका बैंक अकाउंट है उसकी पीडीएफ फाइल आपको यहाँ पे डालनी होती है। जैसा कि मैंने पहले आपको बताया कि आपके बैंक अकाउंट के साथ आधार कार्ड है वो लिंक होना चाहिए, तभी ये पेमेंट आपके खाते में क्रेडिट होती है। अगर आपका आधार लिंक नहीं है तो आप पहले आधार लिंक करवा लीजिए। आप अपने बैंक के साथ आपका आधार कार्ड लिंक है या नहीं है ये कैसे चेक करोगे, इसके बारे में भी आपको इसी चैनल पे वीडियो मिल जाएगा। मैंने एक वीडियो बना रखा है, उसको वॉच करके आप चेक कर लीजिए पहले कि आपके बैंक खाते के साथ आधार कार्ड लिंक हुआ या नहीं हुआ है। अगर आपके खाते के साथ आधार कार्ड लिंक है तो कौन से खाते के साथ आधार कार्ड जुड़ा हुआ है, उसी खाते की आप पीडीएफ फाइल यहाँ पे अपलोड करें। तो आप वीडियो वॉच करके चेक कर लीजिए कि आपके खाते के साथ कौन से बैंक खाते के साथ आपका आधार कार्ड जुड़ा हुआ है। इस चैनल पे आप विजिट करिए, यहाँ पे आपको वीडियो मिल जाएगा, वीडियो वॉच कर लीजिए। तीसरे कॉलम में आपको यहाँ पे मिलेगा प्लॉट रजिस्ट्री कॉपी, यानी कि जो आपका जो प्लॉट है जहाँ जि, जो जिस पे आपका मकान बना हुआ है, मुरम्मत के लिए जो मकान बना रखा है, उस प्लॉट की रजिस्ट्री आपको यहाँ पे अपलोड करनी होती है। और उसके साथ आपको एक बी डी ओ साहब से रिपोर्ट लेनी होती है कि आपने मकान मुरम्मत के लिए पहले कब आवेदन किया था या आपको पहले लाभ मिला हुआ है या नहीं मिला हुआ है, अगर आपको लाभ मिला हुआ है तो कितने साल हो गए हैं, ये पूरी डिटेल होती है जो कि आपको बी डी पी ओ कार्यालय से मिलेगा, वहां से वो डॉक्यूमेंट आपको लेके आना है और वो आपको रजिस्ट्री वाले कॉलम में साथ में अटैच करके अपलोड करना होता है। इसके साथ में रजिस्ट्री के साथ में आप एक मिस्त्री का जो अनुमानित खर्च होता है उसकी डिटेल होती है, वो भी आप इसके साथ में लगा दीजिए। और एक मकान के साथ आपकी फ़ोटो होती है, मकान के सामने जो आपने मुरम्मत कराना है उस मकान के सामने खड़े होकर आपको एक फ़ोटो बनवानी होती है, वो फ़ोटो भी आप रजिस्ट्री इस प्लॉट रजिस्ट्री कॉपी की जो पी डी एफ बना रहे हो इसी के साथ आप वो फ़ोटो भी आप पी डी एफ फाइल में लगा दीजिए। तो मैं मैंने ऑलरेडी पहले से पी डी एफ बना रखी है, मैं यहाँ पे वन बाई वन करके डॉक्यूमेंट अपलोड कर देता हूँ। सबसे पहले हरियाणा रेजिडेंस अपलोड करेंगे तो वहाँ पे आप राशन कार्ड डाल सकते हो, मैं यहाँ पे राशन कार्ड अपलोड कर दिया। दूसरे में आपको बैंक अकाउंट अपलोड करना है तो मैं यहाँ पे बैंक अकाउंट है वो अपलोड कर देता हूँ। मेरा मैंने यहाँ पे बैंक अकाउंट अपलोड कर दिया है। बैंक अकाउंट के साथ अपना आधार कार्ड भी डाल सकते हो आप, आधार कार्ड उसके साथ पी डी एफ फाइल में डाल दीजिए ताकि कोई प्रॉब्लम ना हो। और बैंक अकाउंट को एक बार चेक ज़रूर कर लीजिए, मैं आपको बार बार कह रहा हूँ क्योंकि बाद में ये प्रॉब्लम आती है, काफ़ी सारे लोगों को इस बात की प्रॉब्लम आती है कि स्कीम पास हो जाती है पर उनका अकाउंट या तो फ्रीज होता है या फिर उनका अकाउंट है उसके साथ में आधार कार्ड नहीं जुड़ा होता, इसी कारण से जो बैलेंस है वो क्रेडिट हो नहीं पाता है अकाउंट में और प्रॉब्लम आ जाती है, ऑब्जेक्शन आ जाता है। तो एक बार आप चेक जरूर कर लीजिए आधार कार्ड आपके बैंक खाते के साथ लिंक है या नहीं है। आपको मैं वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वो वीडियो वॉच करके आराम से चेक कर लीजिए। अगर आपका खाता लिंक है तो आप उसको इस खाते के साथ यहाँ पे आप अटैच कर सकते हो। और तीसरे में कॉलम में आपको यहाँ पे रजिस्ट्री आपको अपलोड करनी होती है, तो यहाँ पे प्लॉट की जो रजिस्ट्री है वो अपलोड कर दीजिए। तो मैं यहाँ पे जो रजिस्ट्री है वो अपलोड कर देता हूँ। तो इस तरह से मैंने डॉक्यूमेंट सारे अपलोड कर दिए और उसके बाद सेव एनेक्सर पे आप क्लिक कर दीजिए। तो इस तरह से डॉक्यूमेंट है वो सबमिट हो चुके हैं और ये पेज खुलेगा आपके सामने इस तरह से। इसमें आपको डिटेल मिलेगी पूरी, आप डिटेल एक बार चेक कर लीजिए, अगर सही है तो आप यहाँ पे जो डॉक्यूमेंट अपलोड करे थे वो चेक कर सकते हो। तो इस तरह से आप जो डॉक्यूमेंट अटैच करे थे वो यहाँ से आप चेक कर सकते हो। यहाँ से वन बाई वन करके डॉक्यूमेंट अटैच करे थे वो चेक कर लीजिए। तो एक बार देख लेते हैं। सबसे पहले जो डॉक्यूमेंट था वो हरियाणा रेजिडेंस का था, उसमें हमने राशन कार्ड अपलोड किया था और आप वहाँ पे राशन कार्ड या फिर आप हरियाणा रेजिडेंस वगैरह अपलोड कर सकते हो यहाँ पे। तो यहाँ पे मैंने राशन कार्ड और फैमिली आईडी हरियाणा रेजिडेंस के लिए अपलोड किया था, वो मेरा ठीक है। इस तरह से आप वन बाई वन करके सारे डॉक्यूमेंट अपने चेक कर लीजिए। अगर डॉक्यूमेंट सारे अपलोड हो गए और सही डॉक्यूमेंट अपलोड हो गए तो आप इसको नेक्स्ट कर दीजिए। बैंक अकाउंट है वो ठीक है। और उसके बाद मैंने प्लॉट की रजिस्ट्री थी वो यहाँ पे अटैच की थी, तो ये रजिस्ट्री है।
तो ये प्लॉट की रजिस्ट्री है, मैंने यहाँ पे रजिस्ट्री अपलोड कर दी है। तो इस तरह से आप डॉक्यूमेंट आप चेक कर लीजिए, अगर सही है और जानकारी सारी सही है तो आप यहाँ पे सबमिट पे क्लिक कर दीजिए और आप एप्लीकेशन को सबमिट कर दीजिए। तो मैंने यहाँ पे सबमिट कर दिया है। तो ये फाइनल हमारा सबमिट हो चुका है फार्म और आपको इस तरह की आपको रसीद मिलेगी। यहाँ पे आप लेफ्ट साइड में जो सरल आईडी यहाँ पे दिखाई दे रही है इसको नोट कर लीजिए। इन फ्यूचर आप जब अपना फार्म ट्रैक करोगे तो इस आईडी से आप ट्रैक कर सकते हो, तो इसके द्वारा आप ट्रैक कर लीजिए। यहाँ पे आपको पूरी डिटेल मिलेगी, ये सारी डिटेल होती है। तो ये आप रसीद है वो आप अपने पास रखिए, इसका आप प्रिंट कर लीजिए या फिर इसको आप पी डी एफ अपने पास आप रख लीजिए।
तो ये थी जानकारी डॉक्टर अंबेडकर आवास नवीनीकरण योजना का फार्म ऑनलाइन कैसे करें, इस बारे में पूरी जानकारी थी। मैंने आपको पूरी जानकारी बताने की कोशिश की है। अगर आपको कोई और जानकारी चाहिए इससे संबंधित तो आप मेरे को कमेंट कर सकते हो। डिस्क्रिप्शन में मेल ईमेल आईडी है, उस पर आप मेरे को कांटेक्ट कर सकते हो। इस योजना से संबंधित कोई भी जानकारी चाहिए मैं कोशिश करूंगा आपकी सहायता करने के लिए। और अगर ये वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा और इसको शेयर कर दीजिएगा। वीडियो आपको कैसे लगा मेरे को कमेंट करके बताइएगा। वीडियो पूरा वॉच करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।